तब मान करें और इस सेशन में हम कासगंज नगर पंचायत इलाकी को लेकर बात्ची तरने जा रहे हैं क्या काम हुआ ? क्या कुछ रोड में आगे का है ? और अब तक जो हुआ वह कितना काफी है ? इसको लेकर इस सेशन में बात होगी तो निकिता इस सेशन को आगे बढ़ाएंगी, मेरी सहयोगी निकिता, over to you बहुत शुक्रिया पराग आपका तो इस वक्त हमारे साथ नाशी खान मौझूद है इंडिया न्यूज मंच पर बहुत स्वागत आपका नाशी जी आपको बता दे कि नगर पंचायत अध्यक्ष सहावर से रही हैं और इन्होंने निर्दलिये चुनाव लड़ा था जहां पर भारतिये जनता पार्टी और समाजवादी पार्टी को भारी मतों से हराया था निर्दलिये चुनाव लड़ा आपने क्या ऐसा सूजा कि अब हम निर्दलिये चुनाव लड़ते हैं और उसके बाद आपने जीत भी हांसल की अब बस कुछ परिस्तियां ऐसी हुई कि मैं कैमेले की बेटी हूँ तो वहां से मैं कैडिडेट भी थी उसके बाद कुछ परिस्तियां हुई कि कारणवर्ष टिकेट कटा तो मुझे यह हुआ कि मुझे अपने आपको प्रूफ करना है कि जन्ता मेरे साथ है मैंने कारे किया है तो मुझे में इतना कॉन्फिडेंस था कि मैं इंडिपेंडेंट जीत जाओंगी आपने टिकेट कटने की बात की जब आपकी मा विधायक रही 2012 से 17 की अगर मैं बात करूँ और उसके बाद आपने टिकेट की दरकार की और वो कार्ट दिया गया क्या वज़े है समाजवादी पार्टी को विकास रास नहीं आ रहा था नहीं ऐसी कोई बात नहीं है मेरी माता जी ने काफी वहाँ विकास किया था और मैंने प्रतनिदी के तो और पूरी तरह से उनका सहीओ किया था हरे कार में कुछ परिस्तेतियां रही होंगी उनको लगाओगा शायद में उतना डिजर्व नहीं करती क्या कह सकते हैं आप तो निर्दलिय चनाव लड़ी और आपने हराया भी तो वही एक बात थी ना कि प्रूफ करना था कि मैं कर सकती हूँ क्योंकि विकास कारे की अगर मैं बात करूँ तो हमने देखा कि उस दौरान रिकॉर्ड तोड़ विकास हुआ उत्तरपरदेश में सबसे लंबा ब्रिच की अगर हम बात करें कादर गंज पुल था तो आप लोगों के सहयोग से साथी साथ सरकार के सहयोग से वो प्रोग्रिस हुआ आगे बढ़ा और पुल बना और साथी साथ अगर मैं कास गंज की समस्याओं पे फोकस करूँ तो क्राइम रेट बहुत था लेकिन आपकी माता जी की आने से क्राइम रेट भी डाउन हुआ और साथी विकास कारे आगे बढ़ा था अगर मैं सही जी जी बिल्कुल एक बहुत बड़ी समस्या थी कि काजगंज और बदाईूं काजगंज में जो हमारी पट्याली विधानसबा है मैं बताना चाहूंगी थुड़ा सा कि काजगंज हजरत अमीर खुसरो साहब और संत तुलसिदास जी का छेतर है तो उनकी जनम भूमी है ये त जाहिर सी बात है कि हमको देखना था कि जादे से जादा यहां विकास हो और गंगा जमना तहजीद दोनों मिली रहें और भाईचारा बना रहें क्राइम कंट्रोल हो तो विकास के लिए हमने सबसे पहले कादर गंज जो बिच था उसको बनवाया वो उत्तर प्रिदेश का स उसे जोड़ा गया उससे किसानों को मजदूरों को व्यापारियों को गंजनवारा पटियाली वहां के आसपास के इलाके के जो भी शेहर थे उनको भी काफी सारा फाइदा हुआ क्राइम रेट की अगर मैं बात करूँ तो निकिता जी आपने कहा तो जब हमने शुरुवात की थी पटियाली में तो वहां पर गंगा का इलाका है गाओं है तो वहां पर एक बोर्ड लगा रहता था और उस बोर्ड पर बाकादर लिखा होता था कि चार बजे के बाद यहा लगा हुआ है तो जब हम लोग जब मेरी माताजी विधायक बनी तो हमारे लिए वो एक बहुत बड़ा चैलेंज था कि वहां पर क्राइम कंट्रोल हो और क्राइम शैद वहां पर इसलिए हो गया था क्योंकि वहां पर विकास नहीं था सड़के ही नहीं थी जब हमने शुर कि बात करें तो लाइट के नाम पर रोष्नी के नाम पर वहां कुछ नहीं था करीब 407 गाउं में हमने वहां पर विधूति करड कराया था चोटे-ंबड़े हमने 19 पोल बनवाए थे 19 चोटे और 2 बड़े पुल बनवाए थे करेब 21 बनवाए थे तो विकास की तो ये बात स वहां पर अगर इसे क्या कुछ कार हुए अगर प्रोग्रिस फ कार की बात करूओं टेवलप्मेंट और इंफ्रास्ट्रुक्चर रलेटड बात की जाए तो क्या कुछ कार आपने और आपकी माता जी ने मिलकर किये वहां पर कि एक तो यही ता कि हमने चटके बन वाई ते हम पर दुर कराई। हमने पूल बन बफाए। उसके एलावा में बिजली के सब सब्स्टेशन भी बन वाए। करीब चार सब्स्टेशन हमने बनवाए थे। और उसके आलावे हम ने शिक्षा पर हमारा काफी जादा ध्यान था क्योंकि हमने हमारी एक सोच थी कि हमारे यहां के बच्चों के हाथ में कटे तवंचे नहीं होने चाहिए हमारे यहां के बच्चों के हाथ में कलम की ताकत होनी चाहिए तो हमने वहां पर प्राइमरी एजुकेशन की अगर हम बात करें तो उस पर भी हमारा पूरा ध्यान था और हम खुच जाके स्कूलों में देखा करते थे कि टाइम से शिक्चक आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं कारे अच्छे से चल रहा है या नहीं चल रहा है तो हमारी हर एक छोटी बड़ी ची करती थी कि विधान सभा के अंदर सब कुछ अच्छे से चल रहा है या नहीं चल रहा है ऐसे ही मैं उस टाइम पे यूपी आरेनस की डारेक्टर थी तो सहिकारिता में होता है कॉपरेटिव का एक सेक्टर है यूपी आरेनस तो उसके जरिये भी मेरा पूरा डिस्टिक पर ह यह थी कि हम अपने अगर हमको इशिवर ने इस काबिल बनाया है तो अपने जन्पत के लिए कुछ अलग करें कुछ अच्छा करें तो उस वक्त में यह था कि जन्पत कासगंज खतम हो जाएगा नया जन्पत बना था तो यह था कि अगर यहां पर टाइमली डवलपमेंट और बिल्डरिंग स्ट्रक्चर नहीं बन पाए जैसे की collect rate होती है पूरा आपका एक office होते हैं पुरा इंफ इन्फरस्ट्रक्चर होता है कोड होता है तो हाइकोर्ण से बाकाईदा यह था कि अगर यह इतने टाइम तक नहीं बन पाता गया जिंड होता तो यह जिला खतम हो हावर में एक तहसील बनवाई, कास गंज में हमने कोड बनवाया UPRNS से और काफी कारे हमने कराए जिससे कि हमारा जनपत कास गंज, पटियाली विदान सबा, यह जो बहुत पिछड़ा हुआ इलाका है, तो इसके लिए हम कुछ कर सकें अच्छा, बिल्कुल क्योंकि अब फिल अब हाला कि अफसोस की बात यह है कि हमें बजट नहीं मिला है, तो थोड़ा से में परिशान हूँ नचीजों को लेकर जो मैं करना चाहती हूं, बहुत कुछ मेरे मन में है, बहुत कुछ क्रिएटिविटी मेरे दिमाग में चलती रहती है कि मुझे यह करना है, मुझे वो क करती थी, तो स्वच्छता पर मेरा पूरी तरह से ध्यान के इंदरित रहता है, और मेरा यही प्रयास रहता है, कि बहुत अच्छे से सहावर, जो मैं जहां से नगर पंचाय तद्यक्च हूं, वो साफ रहे, स्वच रहे, और एक गली, एक एक जगा को मैं खुद ध्यान से देखती भी हूं, मैं जाती भी हूं, महलो में, और जब तक ग्राउंड जीरो पर हम नहीं उतर हैंगे, तब तक हम वाकई वहां की सच्चाई से वंचित रहेंगे, वंचित रहेंगे, exactly, तो that's what is in my mind, और मैं उसी को लेकर काम भी करती हूं, कि मैं खुद जाती हूं, मैं खुद मिलती हूं, और मेरा सेलफोन 24 गंटा ओन रहता है, और in fact, अगर मुझे कोई बच्चा, मुझे कोई महला भी मेसेज कर दे, कि आज हमारी ग जैसे कि वैसे तो अगर देखा जाए तो हमारा काम सरिफ street lights का है, ने कर पंचायत का, लेकिन street lights से हटके, मैं मानिये, विदृत मंतरी जी के बाद गई, मैंने डिमांड की उससे, और इश्वर की किरपा से, एक साल के अंदर हमारे साहवर के सारे तार बदल चुके हैं, जो बिल्कुल जर जर हो चुके थे, और light आती ही नहीं थी, बहुत ज़्यादा परिशानी हो जाती थी, क्योंकि जब पुराने तार होंगे, फिर उनको आप ठीक करवाओगे, तो इट टेक्स टाइम, तो उसमें यह होता था कि पता चला, आई ही लाइट चली गई, आई ही चल कर सकते हैं, लेकिन चलो मेरी महनत रंगलाई, ट्रांसफोर्मर्स भी सारे चेंज हो चुके हैं, तो अब बिजली की समस्या से सहावर को निजात मिल चुकी है, और सफाई तो अच्छी चली रही है, इसके अलावा, बजट की थोड़ी कमी है, लेकिन इसके बावजूद, प उपना घर सजाती है, तो ऐसे ही हमने पत्याली विदान सभा को सजाया तो और इसी पिरकार से, सहावर को सजवारने की कोशिश है, तो मैं बस इसी कोशिश में हूं और सीसी रोड पहली बार सहावर में सीसी रोड बनी है, और आगे भी इंशालला पुरी उमीद है के जैसी केबिल से वही पड़ी हैं, नई पोल्स हमने लगवाए हैं, नई वाइस हमने लगवाए हैं, नई ट्रास्फॉर्मर्स हो गए हैं, और हमारी यही कोशिश रहते हैं, किसी भी गली में अंधेरा ना हो, अगर कोई भी हमें शिकायत करता है, कि स्ट्रीट लाइट नहीं जल रही हैं, इस गली में अंधेरा है, तो कितना भी टाइम हो हमारी कोशिश रहती है, कि हम तुरंट के तुरंट समस्या का समाधान कर सके, क्योंकि समस्याएं बहुत हैं, समस्याएं बहुत हैं हर जगा, लेकिन समाधान होता है, समाधान करने की अगर कोशिश की जाए, ज व मञेग बनाते हैं कि ऐसा नी हो पाया, इसलिए ये ये नी हुआ, ऐसलिए नी है, इसलिए नी हुआ. मुझे लगता है कि बहाने बनाने से जाधा, हम अगर समाधान की तरफ धेयान देंगे, तो कुछ भी ऐसा नहीं जो हमारे लिए संभव हो. तो आपको लगता है कि आपने ऐसी कई महिलाओं क्योंकि अगर हम law and order या महिला सुरक्षा की बात करें तो आपको ऐसा लगता है कि आपने महिलाओं का एक mindset है उसको broad किया है और वो सच में अब safe महसूस कर रही है अगर हम सहावर के point of view से बात करें तो सहावर में तो सब safe महसूस कर रही है सहावर पे देखिए मैं वैसे भी control रखती हूँ चीजों को और अगर हम महिला सुरक्षा की भी बात करें तो इत्तिफाक से हमारी SDM भी महिला है हमारी CO भी महिला है मैं खुद भी महिला हूँ तो हम लोग बहुत focus रहते हैं अपने काम को अगर कोई भी महला हमारे दरवाजे पर आती है इनफेक्ट अगर कोई मुझे कॉल करके भी अपनी प्रॉब्लम बताता है तो मेरी पूरी कोशिश रहती है कि मैं उसका सॉलूशन करूँ और किसी के साथ गलत नहीं होना चाहिए नयाय मिलना चाहिए सबको और अब तक मेरी यही कोशिश रही है कि मैं नयाय का साथ दूँ क्योंकि मेरी माने वो संसकार दिये हैं कि बेटा कभी किसी के साथ गलत मत करना अगर तुम्हारे साथ कोई गलत कर भी रहा है तो उसको इशवर के ऊपर छोड़ दो अल्ला उसको इशवर उसको सजा देगा हम उसको सजा नही हमारा काम है कि हम सबके लिए अच्छा करें सामने वाला गलत करता भी है तो उसको इग्नोर करें और चीजे अपने आप ठीक हो जाएंगी लेकिन अगर दूसरे के साथ मैं गलत होते देखती हूं तो मैं इग्नोर नहीं कर पाती हूं और मैं खड़ी हो जाती हूं जो पीड़ कम हुआ है महिलाएं अपने आपको सबसे ज़्यादा सेफ महसूस कर रही है आपको ऐसा लगता है मैं और जगह की तो बात नहीं करूंगी और जगह तो कुछ-कुछ शिकायते आती रहती है लेकिन मुझे लगता है सहावर में क्राइम रिट कम है औरों की अगर कंपेर करें क्योंकि हम लोगों को भी नजर रखनी पड़ते हैं मुझे लगता है कि नेताओं को आम जनता को भी आगे आना चाहिए अगर कुछ गलत हो रहा है ना तो हमें आवाज उठानी चाहिए और अगर हम आवाज नहीं उठाएंगे और सिर्फ पीड़ा को सहेंगे तो उसका कु करें तो मैं आपको बताओं कि हमारे जो सहावरे वो एक बिल्कुल सुक्चैन नगरी है जिसमें कि हिंदू मुसलिम जितनी भी जातियां हैं सब एक साथ मिलकर रहती हैं अभी राम बरात का उधगाटन हुआ था वो भी मैंने किया था बाराव वफात का कारेकरम होता है वो एक दूसरे के धरम की इज़त करेंगे तो मुझे लगता है कि सब कुछ अच्छा होगा क्राइम भी कंट्रोल रहेगा और हम अगर अपने नौजवानों को भी समझा के रखेंगे क्या अच्छा है क्या बुरा है यह सिर्फ यह नहीं है कि पुलिस समझाए तभी समझ में आ पड़ेगा वो अगर अपने घर के लोगों को समझाएंगे कि बेटा यह सही है और यह गलत है और एक अच्छी शिक्षा देंगे अच्छे संस्कार देंगे तो मुझे लगता है क्राइम को काफी हद तक हम कंट्रोल कर सकते हैं और खतम भी किया जा सकता है अगर आम जन्मा कि अगर बात की है वो हमेशा सरकार परतंच कसते हैं कि क्राइम रेट अभी जादा है महिलाएं अपने आपको सुरक्षित महसूस नहीं कर रही है वो शायद अपनी सदी में लॉट कर नहीं देखना चाते हैं कि तब आखिर क्या कुछ ग्राफ्स थे और अभी क्या कुछ ग अगेले घूम लूँ तो मुझे डर लगता है जिस तरह के केसिज में सुनती हूँ कि यह हो गया वो हो गया तो मुझे लगता है कि क्राइम उतना बाहर कंट्रोल में नहीं है और महलाएं अकेले आज भी नहीं निकल सकती हैं और वो अपने आपको असुरक्षित फील कर रह है कि तरह कांट्रोल जिस तरह यहा तो आपको ब्रॉडर रंगल में सोचना पड़ेगा सावर 19 Otbellisant अअनुअ कि तो कहरी हूं कि तो करें थे नियिया, if I am talking about my area, तो it's under control. But if I will talk about Lakhnau, if I am talking about Noida, then I think कि हमें अभी बहुत कुछ अच्छा करने की कोशिश करनी होगी, क्योंकि, इसमें कहीं ज़े लगता नशे का योगदान है. सबसे पहले तो हमें नशा मुक्त उत्तर प्रदेश बनाना पड़ेगा क्योंकि नशे में इंसान बहुत कुछ वो कर जाता है जो वो करना नहीं चाहता है चोरी हो, कोई भी गलत काम हो, महलाओं की या सुरक्षा की बात हो तो मुझे लगता है कि माने मुक्मंत्री जी को इस पर ध्यान देना चाहिए कि नशे मुक्त उत्तर प्रदेश बनाए चलिए बहुत शुक्रियां हमसे बात करने के लिए हमारे साथ जुडने के लिए और कई ऐसी चीज़ों को सांजा करने के लिए लगतार इंडिया निउस का मंच जारी है और निश्री खान इस वक्त हमारे साथ मौझूदी थांक यू सो मच नाशी जी आप से आग्रे करूँगा आप मंच पर रहें अजीत प्रताप सिंग जी रेजिडेंट रेडिटर इंडिया निउस उत्रप्रदेश के आए मंच पर मोमेंटू देकर उनको सम्मानित करें नाशी जी ने बताया कि किस तरह हम भाई शारे के साथ एकता के साथ विकास कर सकते हैं और ये संभव है असंभव नहीं है जोड़दार तालिया नाशी खान जी के लिए